Hello friends, welcome back to new video. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो अपना Google Play Store होता है उसमें हम लोग पेमेंट करने के लिए जो पेमेंट मेथड हमारे ऐड हुए रहते हैं, जैसे कि अपना क्रेडिट कार्ड हो गया, डेबिट कार्ड हो गया, या यूपीआई आईडी हो गई, या नेट बैंकिंग हम लिंक करके रखते हैं उसमें, मतलब पेमेंट मेथड में अपना ऐड करके रखते हैं, ताकि जब भी हम प्ले स्टोर पे कोई सब्सक्रिप्शन ले या फिर कोई प्रीमियम ऐप बाय करें तो उसकी मदद से हम पेमेंट कर सकते थे। पर अगर आपका कार्ड अब खो गया है या आपको पेमेंट मेथड को अपने प्ले स्टोर से हटाना है तो आप कैसे हटा सकते हैं, इस वीडियो में आपको मैं उसकी पूरी डिटेल देने वाला हूँ। तो वीडियो को बीच में स्किप मत करिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको बीच में कोई प्रॉब्लम ना आए। और अगर आपको पेमेंट मेथड ऐड करना है आपको, तो उसके लिए पहले वीडियो मैंने बना रखी है, जाके आप आई बटन में देख सकते हैं, चैनल पर डली हुई है, वहाँ जाके आप देख लीजिए, आपको वो वीडियो भी मिल जाएगी। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को जैसे आप ओपन करेंगे आपको ऊपर एक प्रोफाइल का आइकन मिल रहा होगा, देख सकते हैं आप यहाँ पे प्रोफाइल का। तो आपको यहाँ प्रोफाइल के आइकन पे क्लिक कर लेना है, जिसमें आपकी फ़ोटो या कुछ इमेज सी बनी होगी राइट साइड में सबसे टॉप पे। यहाँ देख सकते हैं आप, नीचे आएगी अपने एक ऑप्शन मिलेगा पेमेंट एंड सब्सक्रिप्शन का, एक ऑप्शन मिलेगा अपने को तीसरे नंबर पे, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब सबसे टॉप पे देखिए पेमेंट मेथड्स का एक ऑप्शन है, उस पर अपना क्लिक करेंगे। और जैसे ही अपन उस पर क्लिक करते हैं, देखिए मैंने काफ़ी सारे पेमेंट मेथड अपने प्ले स्टोर में ऐड कर रखे हैं ऐप को बाय करने के लिए या मेंबरशिप बाय करने के लिए। देख सकते हैं मैंने पाँच से छः करीब पेटीएम, गूगल पे, डेबिट कार्ड, बाकी सब कुछ भी मैंने काफ़ी ऐड कर रखे हैं। तो अब मैं चाहता हूँ इसमें से दो तीन रिमूव करना चाहता हूँ। तो आपको नीचे लास्ट ऑप्शन दिख रहा होगा एक, देख सकते हैं आप मोर पेमेंट सेटिंग, इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। जो लिखा हुआ है मोर पेमेंट सेटिंग, इस पर क्लिक कर लेते हैं। हम इसे ब्राउज़र में अपने ओपन कर लेंगे, जो भी आप ब्राउज़र यूज़ करते हो उसमें आप ओपन कर लीजिए इसे। तो देखिए यहाँ पर ओपन हो रहा है, ये लोडिंग ले रहा है अपना। तो देखिए अब खुल रहा है ये। तो अब देख सकते हैं हमारे सामने आ चुका है, जो कि हमने प्ले स्टोर में जितने भी पेमेंट मेथड ऐड कर रखे हैं वो सारे मेथड यहाँ पे आपको दिखाएगा। अब देखिए गौर से आप देख रहे होंगे तो पेमेंट मेथड के नीचे है एक रिमूव का ऑप्शन है। आप देखिए पे पेटीएम के नीचे भी है, जो अपना रुपए डेबिट कार्ड है, बैंक है, जो मेरा यूपीआई आईडी है, ये देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा की यूपीआई आईडी है, ये ये लिंक है। तो इसके नीचे भी देखिए आप रिमूव का ऑप्शन आ रहा है, ये नीचे आप देखिए नीले कलर से। तो अपन इस पर ही क्लिक करेंगे, जो जो हमें रिमूव करना है, सिंपल है, कुछ नहीं है, उस पर क्लिक करिए रिमूव पे, ऐसा कुछ इंटरफेस खुल के आएगा। आप पढ़ लीजिए इसे जब पढ़ना चाहते हैं तो, और रिमूव ही करना है आपको तो यहाँ पे रिमूव के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। अगर नहीं करना है तो कैंसिल कर दीजिए, दूसरे को करना है दूसरे को कर लीजिए, अगर करना है तो इसे रिमूव पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से रिमूव हो जाएगा, ये पेमेंट मेथड आपके प्ले स्टोर से रिमूव हो जाएगा।
अब देखिए नीचे पेटीएम का भी है, मैं चाहता हूँ ये भी मैं रिमूव कर दूँ, तो चलिए मैं इसको भी रिमूव कर देता हूँ। मुझे ये नहीं चाहिए अपने पेमेंट मेथड में, तो मैं इसे भी रिमूव करके आपको दिखाता हूँ। आप भी ऐसी इजीली रिमूव कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ऐड करना हो तो उसके लिए मैंने पहले वीडियो बना रखी है, आप वहाँ जाके दोबारा भी ऐड कर सकते हो वीडियो देख के। अब देखिए आपको मैं वापस से ले चलता हूँ अपने प्ले स्टोर की तरफ, और अब मैं आपको एक बार बैक जाके वापस से इस पर लाता हूँ। ये देखिए पेमेंट मेथड पर क्लिक करा मैंने, अब यहाँ पर अपन आ चुके हैं। अब देखिए पहले मेरे पेमेंट मेथड थे जो कि सात से आठ पेमेंट मेथड करीब मैंने इसमें लिंक कर रखे थे, और अभी सिर्फ चार से पाँच ही पेमेंट मेथड बचे हैं। मैंने आपके सामने दो पेमेंट मेथड रिमूव कर दिए अपने अकाउंट से, क्योंकि मुझे उसकी खास ज़रूरत नहीं थी तो मैंने उसे रिमूव कर दिया। अगर आपको भी लग रहा है कि अब मेरे किसी काम का नहीं है कोई पेमेंट मेथड या कार्ड वार्ड मिस हो गया हो या और कोई परेशानी हो, तो आप भी ऐसे ही रिमूव कर सकते हैं। और कोई प्रॉब्लम आए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और इस वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिएगा और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेशनल कंटेंट मैं इस चैनल पर डालता रहता हूँ। मिलेंगे किसी और नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।